छात्रों, आज हम अन्न और उससे जुड़ी समस्याओं के बारे में बात करने वाले हैं। प्रतिदिन हम नाश्ता, दोपहर का भोजन और रात का भोजन करते हैं। इसे खाते समय हम विविध गंध, स्वाद, सजावट के व्यंजन खाते हैं। मूलतः अन्न शरीर को अनेक प्रकार के पोषकत्व देता है। हमें चावल, रोटी, ब्रेड से कार्बोहाइड्रेट मिलता है। दलहन और सभी दालों से प्रथिन मिलता है, जबकि तेल, घी स्निग्धता देते हैं। ताज़ा सब्जियां और फलों में जीवन सत्व, खनिज और रेशेदार पदार्थ होते हैं। इसके अलावा हम पानी पीते हैं जो शरीर के भीतर एक मुख्य द्रव है। अर्थात यदि हम सही तरीके से खाना खाएं तो हम तंदुरुस्त और निरोगी रहेंगे। किंतु क्या तुमने खाना खाने के बाद कभी पेट में दर्द होने का या फिर उल्टी होने का अनुभव किया है? कभी-कभी अखबारों में वार्ताएं आती हैं कि किसी कार्यक्रम में खाना खाने पर लोगों को विषबाधा हुई और उन्हें अस्पताल में दाखिल करना पड़ा। ऐसा क्यों होता है? तुम्हारा अनुमान क्या है? अन्न कभी-कभी खराब हो जाता है और वह सेवन के लिए अच्छा नहीं रहता है। अब तुम्हारे मन में सवाल उठेगा कि खाना कैसे खराब होता है और ये कैसे तय करें कि अन्न खाने के लिए सुरक्षित है या नहीं। चलो कुछ चित्र देखते हैं। अभी तुमने कुछ चित्र देखे। ये पदार्थ कहाँ पकाए और परोसे जा रहे थे? क्या तुम्हें लगता है कि ये पकाने और परोसने की सही जगह है? इन मार्गों से अन्न खराब होगा और वो खाने पर लोग बीमार भी पड़ सकते हैं। इसीलिए अगली बार जब तुम मुंह में पानी लाने वाले पदार्थ देखोगे, जैसे कि समोसा, भेल, पानीपुरी, तब पहले ये देख लो कि वो स्वच्छता रखकर पकाए और परोसे जा रहे हैं या नहीं, और बाद में ही उनका लाभ उठाओ। पकाने और परोसने के अस्वच्छ तरीकों के अलावा अन्न खराब होने के लिए और भी कारण हैं। मैं तुम्हें प्रतिदिन के कुछ उदाहरण देता हूं। मूंगफली और सूखे नारियल में कभी-कभी बदबू आती है और उनका स्वाद भी बदल जाता है। ऐसा कहा जाता है कि वो बासी हो गए हैं। कभी-कभी घर में रखे हुए अनाज में कीड़े पड़ जाते हैं। फल, सब्जियां, अचार पर फंगस उग सकती है। कभी-कभी तो तुम अन्न पदार्थों में कीड़े भी देख सकते हो। ये सब खराब अन्न है और इसका सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए।
ऊपर के उदाहरण घर में सामान्यतः देखे जा सकते हैं, किंतु अन्न बड़ी मात्रा में खराब हो सकता है जहां पर वो खेत में तैयार होने के बाद उनका भंडारण किया जाता है। उदाहरण के लिए चावल, गेहूं, मकई, ज्वार, दालों को नम जगह पर नहीं रखना चाहिए, वरना सूक्ष्म जीवों के कारण वो खराब हो सकते हैं। यहाँ तक कि चूहे, गिलहरी भी उन्हें खा सकते हैं, खराब कर सकते हैं। ताज़ा फल और सब्जियां और मांस का भंडारण कम तापमान में करना चाहिए, अन्यथा वो सड़ सकते हैं। ऊपर दिए गए मुद्दों के अनुसार अन्न के दर्जे और स्वाद पर परिणाम हो सकता है। अब कुछ और चित्र देखो। ये सब चित्र जो तुमने देखे, इनमें अन्न पदार्थ धातु के डिब्बे में भंडारित किए गए थे। ये संसाधित अन्न है, अर्थात अन्न पर कुछ रासायनिक प्रक्रिया की गई है और उसमें परिरक्षक डाले गए हैं। अंत में अन्न पदार्थ का डिब्बे में भंडारण किया जाता है। यदि धातु का डिब्बा निम्न दर्जे का अथवा निम्न श्रेणी का हो तो अन्न में स्थित रसायन धातु के साथ अभिक्रिया करते हैं और अन्न खराब होता है। छात्रों, क्या तुम्हें पता है कि घर में भी अन्न खराब हो सकता है? अन्न खराब होने की वजहों को, पकाने के और भंडारण के गलत तरीकों को हम देखेंगे। सब्जियों को काटने के बाद धोया जाता है। धोने के कारण पोषक तत्वों का विनाश हो जाता है। यदि पकाते समय बर्तन बंद नहीं करते हैं तो पोषक तत्वों का विनाश हो जाता है। अधपका अन्न, विशेषतः अधपका मांस, विषबाधा का कारण बन सकता है। पकाया हुआ अन्न बार बार गर्म करने से पोषक तत्वों का विनाश होता है। कई बार बेकिंग सोडा डालकर अन्न पदार्थ पकाए जाते हैं, इससे पोषक तत्वों का दर्जा गिरता है। बासी अन्न खाना खतरनाक हो सकता है। दही, छाछ जैसे अम्लीय पदार्थ लोहा, तांबा अथवा एल्यूमिनियम के बर्तनों में रखना हानिकारक होगा। इन पदार्थों में मौजूद अम्ल धातु से अभिक्रिया करके पदार्थ खराब कर सकते हैं। पैक किया हुआ अन्न उसकी अंतिम तिथि के बाद खाना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होगा। इसलिए संसाधित अन्य पदार्थों की अंतिम तिथि देखकर उस अवधि में ही उसका सेवन करें। ये सब पकाने के अयोग्य तरीके पढ़ने के बाद तुम्हें इन समस्याओं के बारे में अपने मित्रों को जागरूक करना होगा। अब मेरे पास तुम्हारे लिए एक प्रश्न है। हर साल तुम्हारी माँ, चाची अथवा दादी घर में अचार बनाती होगी। वो अचारों का भंडारण कैसे करती है और उस अचार का आनंद पूरे साल भर लेते हैं, ये कैसे मुमकिन है? बच्चों, ये सब अचार बनाते समय नमक और तेल बड़ी मात्रा में उसमें डाले जाते हैं। ये प्राकृतिक संरक्षक के रूप में काम करते हैं और अचार लंबे समय के लिए स्वादिष्ट रहते हैं। अचार का भंडारण करते समय कांच की बरनी अथवा मिट्टी के घड़े का उपयोग किया जाता है। ये पदार्थ सुरक्षित होते हैं और अन्न के साथ अभिक्रिया नहीं करते। जैसे कि अचार में बहुत नमक होता है, इसलिए वो कम मात्रा में खाना चाहिए। ज्यादा नमक स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता।
नमक की तरह शक्कर भी एक प्रकार का प्राकृतिक संरक्षक है। जाम, जेली और मुरब्बे में वो डाला जाता है। शक्कर का अतिसेवन करना स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता, इसलिए जाम कम मात्रा में खाओ। घर में संसाधित अन्न के भंडारण के लिए कांच अथवा अच्छी श्रेणी का स्टील का अथवा मिट्टी के बर्तनों का उपयोग करना सुरक्षित और विश्वासपूर्ण होता है। तो हमने अब तक ये देखा कि अन्न कैसे खराब होता है, किंतु अन्न के अपव्यय की समस्या की तरफ दुर्लक्ष्य नहीं करना चाहिए। लोक संख्या बढ़ने के कारण प्रतिदिन अन्न की मांग बढ़ रही है। इस बढ़ती मांग के हिसाब से अधिक अन्न निर्माण करने वाले मार्गों पर बहुत संशोधन हुआ। इससे ही हरित क्रांति, श्वेत क्रांति और नील क्रांति हुई। हरित क्रांति मतलब खेती में उत्पादन को बढ़ाने के बारे में वो थी और श्वेत क्रांति दूध के अधिक उत्पादन से संबंधित थी। नील क्रांति में समुद्री भोजन, उदाहरणार्थ मछली का उत्पादन बढ़ाया गया। इस संशोधन के परिणाम में अन्न उत्पादन के क्षेत्र में भारत ने प्रगति दिखाई। किंतु दूसरी ओर से देखा जाए तो भारत में ऐसे कई लोग हैं जो भूख से मर रहे हैं। इन लोगों को एक वक्त का खाना अथवा पोषक अन्न नहीं मिलता। इसलिए भारत में बहुत बड़ी लोक संख्या है जो कुपोषित है। इनमें बच्चे एवं बड़े लोग भी हैं। इसीलिए अन्न का अपव्यय टालना हमारी जिम्मेदारी है। ये संख्यात्मक अन्न अपव्यय है। अन्न का अपव्यय टालने की शुरुआत हमें घर से ही करनी चाहिए और अन्न का अपव्यय नहीं हो रहा है ये देखना चाहिए। बच्चों, तुम स्कूल में खाने का डिब्बा लेकर आते हो, क्या तुम वो पूरी तरह से खत्म करते हो? क्या घर में खाना खाते समय थाली में परोसा हुआ सारा खाना तुम खाते हो? मुझे तो ये भी विश्वास है कि तुम मित्र और परिवार के साथ होटल में खाना खाने का आनंद भी उठाते होंगे। क्या तुमने वहां देखा कि लोग बड़ी मात्रा में अन्न का अपव्यय करते हैं? तो थाली में छोटा सा हिस्सा लो, वो खत्म करो, यदि अच्छा लगे तो और लो, किंतु अन्न का अपव्यय मत करो। हमारे देश में सांस्कृतिक कार्यक्रमों में और त्योहारों में अन्न का अपव्यय किया जाता है। यदि ये अन्न का अपव्यय रोका गया और जिनको आवश्यकता है उन्हें दिया गया तो कुपोषण की समस्या कुछ हद तक तो मिट सकती है। खेती के गलत तरीकों के कारण भी अन्न का अपव्यय हो सकता है। बीजों को हाथ से बोना, बुकई ठीक से न करना, खेत से भंडारण की जगह पर गलत तरीके से ले जाना, अयोग्य भंडारण, वितरण की गलत व्यवस्था, ये सब अन्न के संख्यात्मक अपव्यय का कारण बनते हैं। सारांश, इस वीडियो में तुमने अन्न के गुणात्मक और संख्यात्मक अपव्यय के बारे में सीखा। अन्न का अपव्यय टालने की शुरुआत हमें घर से ही करनी चाहिए। कृति, अन्न का अपव्यय टालने के लिए घर वालों को जागृत करो, साथ ही तुम्हारे फैमिली डॉक्टर के साथ कुपोषण के परिणामों के बारे में चर्चा करो।